अपने किस्ते जमा करनी रहती हैं तो आप बहुत ही आसानी से अपने घर वेटे बहुत आसान तरीके सा आप अपनी किस्तों को चुका सकते हैं तो दोस्तों आज किस वीडियो में यही णोफ है किस तहीं के सा आप अपनी फाइन चैनल जो किस्ते हैं में तो और दोस्तों हम इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि आपको जो है अपनी पेंडिंग किस्तों को भी किस परकार से चरक कर सकते हैं जो आपके पास पेंडिंग पड़ी है किस्ते दोस्तों जो आपकी फाइनेंशल किस्ते दोस्तों वो पेंडिंग कितनी है वो भी आप देख सकते हैं और किस परकार से से भर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो कर लेते हैं शुरू दोस्तों मैं चलाता हूँ अपने पेटियम में जैसे कि आप यहां स्क्रीन पर देख रहे होंगे मैं चलायाताँ उपने पेटीम पर ओ मैं कर लेता हूँ इसको download जैसे मैं unlock करूंगँ दोस्तो आपको simply कुछ नहीं करना आपका यहाँ phone पर या पेटीम कुछ भी हो सकता है दोस्तो google पर भी हो सकता है किसी से भी आप कर सकते हैं कि दोस्तों आपको सर्च वाले उप्शन पर किलिक कर देना जैसे कि आप यहां देख रहे होंगा उपर तो मैं इस पर सर्च पर किलिक कर देता हूं जैसी आप सर्च पर किलिक करेंगे तो सर्च में आपको क्या लिखना दोस्तों लोन लिखना है जैसे कि मैंने लिख लिया है और जिसमेर के लोट हुत ऊप तो दोस्तों यहां पेल ऑन का ऊप स gewoonल चाहिए ओपसें तो मैं आयां पर कई कर दूंगा चलिए मैं गूक्아 पर किलिक कर दिया हूं दोस्तों यहां आपको एड रिञाँ को option मिल जाता जैसे कि मैंने और भी किस्ते हैं पहले से मैंने जो इमाई भरी हुई है कई सरे लोग की हम भरते रहते तो यहां उपर सो हो रहा है तो आपको जो एड़ निव पर किलिक कर देना जैसे कि यहां प्लस पॉंट देख रहे होंगे तो इस पर किलिक कर देना जैसे आप एड़ निव पर किलिक करेंगे तो यहां से आपको अपना लेंडर जो वो सर्च कर लेना कि इसके माध्यम से आपका जो फाइनेंस किया हुआ है जैसे कि यहां डियमाई फाइनेंस मिल जाता हूँ और IDFC First Bank Limited मिल जाता है बहुत सारे यहां लेंडर दे रहे हैं जिसका भी हो दोस्तों आपको वो अपने सेलेक्ट कर लेना है तो मेरा तो हज़ दोस्तों टीमाई Almighty फाइनेंस है तो मैं इसको यहां पर क्लिक कर देता हूँ лежसे आप यहां के लिक करेंगे तो दोस्तों यहां मिल जाएंगे आपको दो ऑी जैसे कि pay EMI amount और यहां मिल जाता pay total overdue amount तो आपके पास जो कितना overdue amount है दोस्तों यहां से आपको बहुत सोकर आएगा तो चलिए मैं जो पहले एक EMI पर क्लिक करके दिखाता हूं पे EMI amount पर जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहां loan account number मांग रहा है तो यहां आपको loan account number डाल देना तो चलिए मैं जो यहां loan account number डाल देता हूं जैसे कि मैं यहां डाल देता हूं दोस्तों जैसे कि मैंने अपना loan account नमबर डाल दिया है और जैसे मैं इसको proceed पर क्लिक करूँगा यहीं दिया आप nickname निखला जाओ तो लिख भी सकते हैं otherwise आप proceed पर क्लिक कर देना है तो चलिए मैं जो यहां proceed पर क्लिक कर देता हूं जैसे मैं proceed पर क्लिक करूँगा तो यहां जो मेरे सामने कुछ इस प्रकार का एंटरफेस ओपन होगा जिसमें की मेरी किस्तों को दिखा देगा जो की मेरी financial किस्त है दोस्तों जो मेरी EMI है बहुत दिखा देगा जो की आपका पेंडिंग है जैसे कि आप यहां दिख रहे होंगे 6045 रुपीज है मेरा pending amount तो दोस्तों इसी प्रकार से आप अपना EMI का जो है दोस्तों pending amount देख सकते हैं किस प्रकार से हमारी pending किस्ते हैं कितने किस्ते हैं पडिखिए हैं तो आप यहां जो है आसानी से देख पाएंगे इसे प्रिकार से और अगर आपको pay कर रहे हैं तो दोस्तो आपको proceed to paper click कर देना जैसे कि यहां आप screen पर देख रहे होंगे यह किस्त एक हो दोस्तो यहां फिर हो total तो आपको यहां paper कर देना पर पेपर शीट पर तो दोस्तो आपको यहां अपने पसंद आयो हो और आपके कामा आयो तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों, क्योंकि अम इसी प्रकार की वीडियो अपने चैनल पर अफलोट करते रहे हैं, और दोस्तों आप waiting से करें, या Google पर sich लेज या फोन करें